आज चलिए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ सर्दियों की जान गाजर का हलवा। एकदम सिंपल तरीके से बनाएँगे, इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा आपको पसंद आएगा। तो मैंने यहाँ पर टोटल एक के जी गाजर लिया है। ट्राई करना कि जो मीठे वाली गाजर होते उसका इस्तेमाल हो एंड जो कलर में थोड़ा लाल हो, तभी हमारा जो हलवा है उसका एकदम लाल कलर आएगा। तो बस मैं यहाँ पर गाजर का जो ऊपर और नीचे का पार्ट है उसे मैं कट कर ले रही हूँ एंड इसे हम पील कर लेंगे एंड उसके बाद अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो चलिए मैंने यहाँ पर गाजर को धोकर तैयार कर दिया है एंड अब हम इसे ग्रेट करेंगे। तो जो ट्रेडिशनल गाजर का हलवा होता था वो घिस कर बनाया जाता था, तो बस मैं भी यहाँ पर घिस कर ही बना रही हूँ। घिसा हुआ जो गाजर होता है उसका हलवा का टेस्ट और लुक दोनों बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो बस मैंने गाजर को घिस कर तैयार कर लिया है। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ पर लिया एक पैन और इसमें ऐड कर रही हूँ दो बड़ा चम्मच इतना देसी घी। तो पहले जितने भी ड्राई फ्रूट हलवा में ऐड होने वाले उसे हम फ्राई करके निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पर लिया है काजू, किशमिश, मैंने यहाँ पर दो तरीके का किशमिश लिया है, साथ में ही नारियल, बादाम और पिस्ता लिया है। आप अपने हिसाब से ड्राई फ्रूट यूज़ कर सकते हो। तो बस सभी चीज़ों को हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे ताकि जो ड्राई फ्रूट है उसमें अच्छा सा क्रंच आ जाए। तो बस मैंने यहाँ पर ड्राई फ्रूट को निकाल लिया घी से बाहर एंड जो ये घी है इसमें ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच और घी एंड जो हमारा ग्रेटेड गाजर है उसे हम अच्छे से भून लेंगे। तो पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे, तभी हमारा जो हलवा है उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़कर आएगा। तो पाँच से सात मिनट के बाद जो गाजर का कलर है वो चेंज हो जाएगा, देख सकते हो पहले रेड था एंड अभी थोड़ा ऑरेंज टाइप में आ गया है। सो नेक्स्ट अब मैं यहाँ पर टोटल दो कप इतना दूध ऐड कर रही हूँ एंड अच्छे से मिक्स करके ढककर इसे हम पकाएँगे सात से आठ मिनट के लिए, ताकि जो हमारा गाजर वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए एंड जो दूध है उसके साथ घुल मिल जाए। तो अब आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से हमारा गाजर पक चुका है, दूध की क्वांटिटी भी कम हो गई है। तो अब हम इस स्टेज पर ऐड करेंगे खोआ, जिसे कि मावा भी कहा जाता है। तो मैंने यहाँ पर टोटल 200 ग्राम मावा लिया है, ग्रेट कर दिया है ताकि अच्छे से मिलजुल जाए। तो वापस से हम हाई फ्लेम या फिर मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए पकाएँगे। अब जितनी अच्छे तरीके से पकाओगे उतना ही टेस्ट उभर कर आएगा हमारे हलवे का। तो बस अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ चीनी, तो आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग चीनी यहाँ पर ऐड कर सकते हो। तो मैंने total three by four cup इतना चीनी लिया है। तो बस इसे भी हम अच्छे से पकाएँगे। तो पाँच से सात मिनट का और टाइम लग जाए क्योंकि अभी चीनी मेल्ट होगा तो हमारा जो हलवा वो और गीला होगा, तो उसे हमें ड्राई करना है। एंड बस अब लास्ट ऐड कर रही हूँ टेस्ट के लिए इलायची का पाउडर। तो आधा छोटा चम्मच इतना ऐड करेंगे और साथ में ऐड करेंगे फ्राई किया हुआ ड्राई फ्रूट एंड अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद आप इसे गर्मा गर्म सर्व करो। वैसे मुझे तो गाजर का हलवा ठंडा पसंद है तो मैं ठंडा होने के बाद ही खाऊंगी। आपको जैसे पसंद है आप सर्व करो, मेहमानों को सर्व करो, उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो इस विंटर ज़रूर से बनाना एंड आपकी रेसिपी कैसी बनी मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर से शेयर करना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ से सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय।